Hi friends, welcome to my channel anjali daily vlog. I hope आप सब अच्छे ही होंगे। और फ्रेंड्स, आज इवनिंग रूटीन शेयर कर रही हूँ, लेकिन आज तो मतलब घर का कोई काम नहीं है, लेकिन हाँ एक रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी, क्योंकि आज मिट्टी की हांडी में मैं आज खाना बना रही हूँ। और मिट्टी की हांडी में मतलब चिकन आज बनाने वाली हूँ, तो इसलिए मुझे लगा कि आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, इसलिए जो भी मुझे ले रही हूँ ना मैं, जैसे कि प्याज और टमाटर, बस ये सबको अच्छे से साफ़ करके ठीक काट के रख लूँगी। और मसाला में ले रही हूँ अदरक, लहसुन, प्याज और पोस्त, और जैसे कि मिर्ची एक दो डाल देती हूँ। मिर्ची के साथ साथ मैंने दालचीनी एक दो पीस डालूँगी, और उसमें थोड़ा सा धनिया, साबुत धनिया और साबुत जीरा, बस ये सबको डाल के पीस लूँगी। तो मैंने पीस के रख ली थी, क्योंकि मुझे पहले बोल देते थे कि लेके आ रही हूँ, तो इसलिए। और तो फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि मतलब मिट्टी की हांडी में खाना बनाता तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये थोड़ा शाम हो गया था, इसलिए मैं मुझे गैस पे बना रही हूँ। लेकिन जिस दिन मैं चूल्हा पे बनाऊँगी, लकड़ी के चूल्हा में, तो उसी दिन भी फिर से भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। क्यों मिट्टी की हांडी में खाना बनाते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि उसका स्वाद ही मतलब थोड़ा दो गुना बढ़ जाता है। और इसीलिए मुझे लगा कि आप लोग के साथ शेयर करूँगी, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छे से आया था। तो तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपके घर में ऐसा है तो नहीं भी होगा तो भी मार्केट से मिलता है, तो आप लोग ला के प्लीज़ एक बार ट्राई करिए। मिट्टी की हांडी में खाना बनाते हैं ना, उसका स्वाद और टेस्ट बहुत दो गुना बढ़ जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने सब सब कुछ जितना मुझे मसाला वगैरह लेना है सब कुछ तैयार करके रख ली थी। और अब जा रही हूँ मतलब हांडी मैंने बैठा दी थी, क्योंकि ये मिट्टी की हांडी है ना, मैंने एक दिन इसे पानी में भिगा के रखी थी और उसमें अच्छे से तेल लगा के मैंने पहले भी एक दो बार बनाई हूँ, लेकिन मैंने मटन बनाई थी, तो इसलिए मैं चिकन बना रही हूँ आज, तो इसलिए मैंने आपके साथ शेयर कर रही हूँ। लेकिन एक दो बार मैंने इसे यूज कर ली थी। तो पहले तो थोड़ा सा दालचीनी डाल दी और तेज़पत्ता मैंने डाली थी। जैसे ही तेल गर्म हो गया तो तो उसके ऊपर मैंने प्याज डाल के अच्छे से भून लूँगी, लेकिन प्याज को ज़्यादा नहीं भूनूंगी, थोड़ा सा कच्चापन रहेगा, उसके ऊपर मैं चिकन डाल दूँगी। चिकन को जैसे ही डालूँगी ना, साफ़ करके मैंने इसे रखी थी, तो इसे जैसे ही डालूँगी उसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल के, तो नमक डाल के इसे मतलब ढक के ऊपर का ढक्कन डाल के दो चार मिनट या पाँच मिनट तक उसे ऐसे ही भून लूँगी। जैसे ही भून भून लूँगी ना, तो उसके ऊपर टमाटर और मसाला डालूँगी, लेकिन तब तक के लिए मैं इसे ऐसे ही ढक के इसे भून लूँगी थोड़ा सा। तो पहले मैंने इसे ढक लिया था, उसके बाद थोड़ी टाइम के बाद मैंने ओपन करके उसके ऊपर मैंने नमक डाल के भून रही हूँ। तो ऐसे थोड़ा सा भून लूँगी, फिर से इसमें डाल दूँगी ढक्कन। तो चलिए इसे ढक्कन डालने के बाद थोड़ी टाइम के बाद फिर से मैंने ओपन करके रखी। तो उसके ऊपर मैंने टमाटर डाल रही हूँ और जो पीसा हुआ मसाला मैंने रखी थी, बस ये सबको डाल रही हूँ। ये सब कुछ डाल के अच्छे से भून लूँगी और उसके ऊपर मैंने सूखा मसाला मैंने डाल रही थी। तो सूखा मसाला में मैंने सिर्फ़ ले रही हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने सब कुछ पीस ली थी, इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स, आप लोग कैसे भी बनाइए, मिट्टी के हांडी में आपको बहुत अच्छा लगेगा और उसका टेस्ट भी अलग हो जाता है। आप कढ़ाई में बनाइए, उसका टेस्ट अलग और मिट्टी के हांडी में बनाइए, उसका टेस्ट भी अलग आ जाती है। तो बस ये सब कुछ डाल के अच्छे से भून लूँगी और उसे ऐसे ही भूनते भूनते ना कम से कम पंद्रह मिनट तक मैंने ऐसे ढक ढक के भुनी, उसके बाद ही मैंने उसके ऊपर पानी डाली थी। तो चलिए मैं ऊपर ढक्कन लगा दूँगी और आलू भी साफ़ करके रखी थी तो बस थोड़ा आलू भी डाल रही हूँ, ये नया आलू है इसीलिए। तो चलिए इसे भी उसमें डाल के अच्छे से भून लेती हूँ और भूनने के बाद उसके ऊपर का ढक्कन डाल के फिर से उसे थोड़ी टाइम के लिए फिर से छोड़ दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पंद्रह मिनट तक मैंने ऐसे ही मतलब ऊपर का ढक्कन डाल के लो फ्लेम में मैंने पंद्रह मिनट तक ऐसे ही भून ली। और उसके बाद मैंने पानी जितना मुझे चाहिए उसके ऊपर पानी डाल दी थी। और पानी डालने के बाद जैसे ही एक उबल आया ना तो उसके ऊपर धनिया पत्ता और चिकन मसाला मेरे पास जो था उसको मैंने डाल के फिर से उसको ढक्कन डाल दूँगी। और कुछ देर बाद हमारा चिकन करी रेडी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, और मैं बोल रही थी कि थोड़ा सा पापड़ सेकने के लिए तो मैं साइड में पापड़ सेक रही हूँ, लेकिन चिकन करी के साथ इसका कोई कॉम्बिनेशन नहीं है, लेकिन खाने के लिए मन हुआ तो इसलिए मैंने सेक रही हूँ। तो इसे करने के बाद मैंने इसके साथ मैंने सैलड ली हूँ। तो प्याज और नमक और नींबू के साथ तो इसके साथ चिकन करी के साथ उसके वो, उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो सिर्फ़ पापड़ ऐसे ही खाने के लिए मैं सेक रही हूँ। और अगर पसंद है वो खाएँगे तो मैं दे दूँगी चावल के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा तो चिकन करी ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। बस उसे निकल के उसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता फिर से डाल दूँगी और हो गया है मेरा। तो उसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के उसे रेडी हो जाएगा। तो चलिए देखिए फिर कितने सुंदर दिख रही है और अच्छे भी लग रही थी। उसका टेस्ट बहुत अच्छा से आया। आप एक बार ट्राई करिए, आप लोग को भी बहुत पसंद आएगी। और चलिए मेरा तो रेडी हो गया है और मैं जा रही हूँ खाना तैयार करने के लिए। तो देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए प्लीज़।